नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे रथ यात्रा के बारे में। रथ यात्रा से जुड़ी हुई कुछ ऐसी अनसुनी, अनकही और ऐतिहासिक जानकारी। रथ यात्रा भारत के बहुत सारे राज्यों में मनाई जाती है। उसमें उड़ीसा के पुरी के पवित्र शहर में रथ यात्रा का महोत्सव बहुत ही धूमधाम से मनाया जाता है। पुरी के जगन्नाथ मंदिर में हर साल दुनिया भर से लाखों श्रद्धालु इस भव्य समारोह में भाग लेने के लिए आते हैं। रथ यात्रा का महोत्सव हर साल मनाया जाता है। भगवान जगन्नाथ जी की ये रथ यात्रा नौ दिनों तक चलती है। पुरी शहर के रथ यात्रा के लिए बलराम, श्री कृष्ण और देवी सुभद्रा के लिए तीन अलग अलग रथ निर्मित किए जाते हैं। रथ यात्रा में सबसे आगे बलराम जी का रथ, उसके बाद बीच में देवी सुभद्रा का रथ और सबसे पीछे भगवान जगन्नाथ श्री कृष्ण का रथ होता है। यह धाम तकरीबन आठ सौ साल से भी ज़्यादा पुराना माना जाता है। भगवान जगन्नाथ का नंदीघोष रथ पैंतालीस पॉइंट छह फुट ऊंचा है, जबकि बलराम जी का तालध्वज रथ पैंतालीस फुट ऊंचा है और देवी सुभद्रा का दर्पदलन रथ चौवालीस पॉइंट छह फुट ऊंचा होता है। अब हम आपको बताएंगे jagannath puri मंदिर से जुड़ी हुई कुछ ऐसी चमत्कारिक बातें जो सभी को आश्चर्यचकित कर देती है। जगन्नाथ मंदिर के शिखर पर स्थित जो झंडा है वो हमेशा हवा की विपरीत दिशा में लहराता है। इसी तरह मंदिर के शिखर पर एक सुदर्शन चक्र भी है। इस चक्र को किसी भी दिशा से देखने पर ऐसा लगता है कि चक्र का मुंह आपकी तरफ है। मंदिर के रसोई में प्रसाद पकाने के लिए सात बर्तन एक दूसरे के ऊपर रखे जाते हैं। यह प्रसाद मिट्टी के बर्तनों में लकड़ी पर पकाए जाते हैं। इस दौरान सबसे ऊपर रखा बर्तन का पकवान सबसे पहला पकता है, फिर नीचे की तरफ से एक के बाद एक प्रसाद पकता जाता है। हमने ज़्यादातर मंदिरों के शिखर पर पक्षी बैठे और उड़ते देखे हैं। जगन्नाथ मंदिर की यह बात आपको चौंका देगी कि इसके ऊपर से कोई भी पक्षी नहीं गुजरता, यहाँ तक कि हवाई जहाज भी मंदिर के ऊपर से नहीं निकलता। दिन के किसी भी समय जगन्नाथ मंदिर के मुख्य शिखर की परछाई नहीं बनती।
एक पुजारी मंदिर के पैंतालीस मंजिला शिखर पर स्थित झंडे को रोज बदलता है। ऐसी मान्यता है कि अगर एक दिन भी झंडा नहीं बदला गया तो मंदिर अट्ठारह वर्षों के लिए बंद हो जाएगा। आमतौर पर दिन में चलने वाली हवा समुद्र से धरती की तरफ चलती है और शाम को चलने वाली हवा धरती से समुद्र की तरफ। लेकिन चकित कर देने वाली बात तो यह है कि पुरी में यह प्रक्रिया उल्टी है। अब जानते हैं रथ यात्रा का इतिहास। रथ यात्रा मनाए जाने के पीछे सदियों पुराना इतिहास है। कहते हैं कि राजा इंद्रद्युम्न जो सपरिवार नीलाचल सागर उड़ीसा के पास रहते थे, राजा को एक बार समुद्र में एक विशालकाय लकड़ी दिखा। राजा उस लकड़ी से भगवान की मूर्ति बनाना चाहते थे। राजा के मन में जैसे ही वह विचार आया कि इस सुंदर लकड़ी से जगदीश की मूर्ति बनाई जाए, वैसे ही बुढ़े और बुढ़े के स्वरूप में स्वयं विश्वकर्मा जी प्रस्तुत हो गए। उन्होंने मूर्ति बनाने के लिए एक शर्त रखी और वो शर्त ये थी कि मैं जिस घर में मूर्ति बनाऊंगा उसमें मूर्ति बन जाने तक कोई आना नहीं चाहिए। राजा ने इसे मान लिया। आज जिस जगह पर श्री जगन्नाथ जी का मंदिर है उसी के पास एक घर के अंदर वे मूर्ति का निर्माण करने लगे। राजा के परिवारजनों को यह मालूम नहीं था कि वह बूढ़ा और बूढ़ी कौन है। कई दिनों तक घर का दरवाज़ा बंद रहने पर महारानी ने सोचा कि बिना खाए पिए यह बूढ़ा और बूढ़ी कैसे काम कर रहे होंगे, अब तक वह जीवित होंगे या मर गए होंगे। महारानी ने महाराजा को अपनी सहज शंका से अवगत करवाया। महाराजा के द्वार खुलवाने पर वह बूढ़ा एवं बूढ़ी कहीं नहीं मिले, लेकिन उसके द्वारा अर्धनिर्मित श्री जगन्नाथ, सुभद्रा तथा बलराम की कांस्य मूर्तियां वहां पर मिली। महाराजा और महारानी बहुत ही दुखी हो गए, लेकिन उसी क्षण दोनों ने एक आकाशवाणी सुनी, व्यर्थ दुखी मत हो, हम इसी रूप में रहना चाहते हैं। मूर्तियों को द्रव्य आदि से पवित्र कर स्थापित करवा दो। आज भी वे अपूर्ण अस्पष्ट मूर्तियां पुरुषोत्तम पुरी की रथ यात्रा और मंदिर में सुशोभित एवं प्रतिष्ठित है। ऐसे पूरी हुई सुभद्रा जी की इच्छा। पौराणिक मान्यता है कि द्वारका में एक बार श्री सुभद्रा जी ने नगर देखना चाहा, तब भगवान श्री कृष्ण ने रथ पर बैठकर नगर का भ्रमण करवाया। इसी घटना की याद में हर साल तीनों देवों को रथ पर बिठाकर नगर के दर्शन करवाए जाते हैं। जब से जगन्नाथ रथ यात्रा आरंभ हुई है तब से ही राजाओं के वंशज सोने के हत्थे वाली झाड़ू से भगवान जगन्नाथ जी के रथ के सामने झाड़ू लगाते हैं, जिसके बाद मंत्रोच्चार एवं जय घोष के साथ रथ यात्रा शुरू होती है। हालांकि अब भारत में कोई राजा नहीं होने की वजह से खास पुरी में एक ऑफिशियल राजा बनवाया गया है जो मंदिर के बाहर का रास्ता सोने से बने पोछे से साफ करता है। इसके बाद ही भगवान को मंदिर से निकाला जाता है। प्रतिवर्ष उड़ीसा के पूर्वी तट पर स्थित jagannath puri मंदिर में भगवान श्री जगन्नाथ जी की रथ यात्रा का उत्सव पारंपरिक रीति के अनुसार बड़े धूमधाम से आयोजित किया जाता है। जगन्नाथ रथ उत्सव आषाढ़ शुक्ल पक्ष की द्वितीय से आरंभ करके शुक्ल एकादशी तक मनाया जाता है। इसी दौरान रथ को अपने हाथों से खींचना बेहद ही शुभ माना जाता है। jagannath puri रथ यात्रा में भगवान श्री कृष्ण, जिन्हें जगन्नाथ भी कहा जाता है, उनके भाई बलराम और बहन सुभद्रा, इन तीनों भगवानों का बेहद ही अद्भुत रथ तैयार किया जाता है और ये रथ लकड़ी से बने होते हैं। वैष्णवों की यह मान्यता है कि राधा और श्री कृष्ण युगल मूर्ति के प्रतीक स्वयं जगन्नाथ जी है, क्योंकि वे पूर्ण परम ब्रह्म है जो जन जन को भगवान का सानिध्य प्रदान करने हेतु है। रथारूढ़ भगवान जगन्नाथ के दर्शन मात्र से मनुष्य को जन्म मृत्यु के बंधन से मुक्ति मिल जाती है। तो दोस्तों, यह थी हमारी जानकारी रथ यात्रा से जुड़ी हुई। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आपके पास रथ यात्रा से जुड़ी हुई और भी कुछ रोचक जानकारियाँ हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में लिख के आप हमें बता सकते हैं। धन्यवाद।